जब भी भी आपको ना नाश्ते में कुछ बनाने का मन ना करे और टेस्टी और हेल्दी भी खाना हो तो गाइस आज की जो recipe है ना बहुत ही आपके काम आने वाली है, बहुत ही Tasty recipe, बिल्कुल डिफरेंट recipe और इससे सबसे अच्छी बात है ना बहुत ही आसान recipe है। तो guys welcome back to my channel Our Foody Mom, मैं आपकी Host एंड Dost Neetika Singh. तो चलिए बिना देर के बनाना शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो Like Share and Subscribe ज़रूर करिएगा। तो चलिए बिना देर के बनाना शुरू करते हैं, let's start. इसके लिए सबसे पहले आप एक मिक्सर का जार ले लें और मिक्सर के जार लेने के बाद यहाँ पर मैंने एक कप के करीब बारीक सूजी लिया हुआ है। आपके पास बारीक मोटा जो सूजी है आप वो ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमें इसे ग्राइंड ही करना है। इसके बाद यहाँ पर मैंने एक कप के करीब, उतना ही एक कप के करीब यहाँ पर मैंने फ्रेश दही लिया है। और ये बिल्कुल फ्रेश दही लें, अगर ना हो आपके पास तो आप छाछ भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें एक कप के करीब आप छाछ डाल सकते हैं। उतना ही मैंने यहाँ पर पानी ले लिया, जितना दही डाला है ना उतना ही यहाँ पर हम पानी डाल देंगे। अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर अदरक और हरी मिर्च हमें इसमें डालना है। दो इंच के करीब अदरक और दो से तीन हरी मिर्च मैंने लिया है। अदरक और हरी मिर्च से इसका फ्लेवर बिल्कुल कमाल का आता है, इसमें कोई भी मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ये दोनों चीज़ डालेंगे। मिर्ची को हमने तोड़ दिया है, अदरक को भी छोटे छोटे स्लाइसेस में काट के यहाँ मैंने डाल दिया। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। इस तरह से मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो जाता है, काफ़ी फटाफट ग्राइंड हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। इस तरह से एक मिक्सिंग बॉल ले लें और मिक्सिंग बॉल लेने के बाद बस इस तरह से हम इसको डाल देंगे। जो इसमें टुकड़े हैं बचे हुए हैं ना, या मिर्ची के या अदरक के, उसको आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, क्योंकि वो फिर वो मुँह में आएंगे। इसके बाद इसको कवर करके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे कि हमने यहाँ सूजी का यूज़ किया है, वो फूलेगा। तो दस मिनट बाद हम चेक करते हैं, हमारा जो सूजी है काफ़ी अच्छे से फूल गया। बस इसका कंसिस्टेंसी हमें इतना ही चाहिए, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी हमें पतला नहीं करना है, इतना ही हमें ना इसे गाढ़ा करना है इससे ज़्यादा और ना पतला करना है। बस इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दें और यहाँ पे मैंने सफ़ेद तिल लिया हुआ है, दो चम्मच के करीब सफ़ेद तिल डाल दें। काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, देखने में का लुक भी बहुत अच्छा आ जाता है। इसके बाद यहाँ पर खूब सारा हरा धनिया डाल दें। बस हमें इसमें कोई भी मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। सुबह के भागम भाग में आप ये इस तरह से ब्रेकफास्ट बच्चों को बना के लंच बॉक्स में देंगे ना तो बच्चे तो बिल्कुल चट करके आने वाले हैं, इसकी गारंटी मेरी है। तो गाइस ये बहुत ही इजी एंड क्विक recipe आज है जो बिल्कुल भी बिना झंझट के बनने वाली है। इसके बाद हम एक तिहाई चम्मच के करीब यहाँ पर बेकिंग सोडा डाल देंगे या फिर आपको खाने वाला जो सोडा आता है ना वो डाल दें। अगर वो भी ना हो तो आप इनो भी डाल सकते हैं। बस इसमें अच्छे से हमें इसको मिला लेना है, काफ़ी अच्छे से मिला लेना। इस तरह से इसका कंसिस्टेंसी होना चाहिए, देखिए इस तरह से होना चाहिए। अब हमें क्या करना है कि एक पैन लेना है या आप थोड़ा या आप तवा भी ले सकते हैं। उसमें बस हमें थोड़ा सा ज़्यादा मतलब जैसे इसमें हमें सेलो फ्राई करना है, इसको हमें मतलब हल्का तेल नहीं लगाना है, इसमें हमें सेलो फ्राई करना है। काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है सेलो फ्राई करने से। बस इस तरह से कवर कर देना है, दो चमचा के करीब डालें और उसको थोड़ा सा फैलाएं, ज़्यादा ना फैलाएं और इसको कवर करके बस इसको देखें नीचे से हल्का सा रेड हो चुका है, बस इसको इस तरह से पलट दें। ये जो नाश्ता है ना बहुत ही क्रिस्पी, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से उतना ही सॉफ्ट होता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार बनाना तो बनता है, क्योंकि इतना इजी recipe है ना, अगर आपने एक बार बनाया ना, मेरी गारंटी है हफ्ते में दो से तीन दिन तो बच्चे ज़रूरी ज़िद करने वाले हैं कि मम्मा आपने जो recipe बनाई थी वही बना दीजिए। तो बहुत ही क्विक, बहुत ही ईजी और बहुत ही क्रिस्पी Tasty नाश्ता ये बहुत ही हमारा बन के रेडी हो गया। इस तरह से हम अपना दूसरा बैच भी निकाल लेंगे। अलट पलट करके काफ़ी अच्छे से हमें इसे सेक लेना है, काफ़ी क्रिस्पी हमें इसे सेकना। आप चाहे तो बहुत ही कम ऑयल में भी बना सकते हैं, हल्के से बस तवे को ग्रीस करें और इस तरह से आप उसको डाल दें। बस बहुत ही हल्के ऑयल में भी बन सकता है, नहीं तो आप इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरह से हमारा ये बहुत ही Tasty, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही यूनिक नाश्ता बन के रेडी है। उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो गाइज़ ये मज़ेदार recipe आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत ही क्रिस्पी देख सकते हैं आप, बाहर से कितना क्रिस्पी और अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। ये बहुत ही Tasty बनता है, एक बार बनाना तो बनता ही है। तो मिलते हैं इसी तरह से अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Thanks for watching. Radhe Radhe.